नमस्कार, मैं सुनीता KATHA MANTHAN में आप सबका स्वागत करती हूँ। KATHA MANTHAN में आज सुनिए महेंद्र भल्ला द्वारा रचित कहानी बदरंग। जहाँ तक मुझे याद है, उस स्टेशन के दोनों तरफ पटरियाँ होने पर भी प्लेटफॉर्म तक जाने के लिए कोई पुल नहीं है, जहाँ से चाहे आप गुजर सकते हैं। प्लेटफॉर्म ख़त्म हो गया तो हमने पटरियाँ पार की और एक मेड़ सी जगह पर खड़े हो गए। ट्रक यहीं आएगा, कुली ने कहा। सामान उतारकर वह भी खड़ा हो गया। पास ही खाना बदोशों की एक झोपड़ी थी, जैसे गंदे छेदों वाली मिट्टी की परत दो छड़ियों पर तिरछी खड़ी हो गई हो। दोपहर थी, मगर धूप निकम्मी सी चमकहीन। मैंने देखा कोई भी ऐसी जगह नहीं थी जिसके संपर्क से धूप चमचमा उठे। ऊपर दूर तक डिपोनुमा मैली ईंटों के ढांचे से बने थे, बेरंगी जमीन पर मरे से घरौंदे। स्टेशन के दूसरी ओर लंबी ढलान थी जो पुरानी जली घास के टीले से उभरकर खत्म हो जाती थी। यूं दिन साफ था, मगर आकाश पुराने घिसे दुपट्टे की तरह बिना लहराए आंखों में जड़ा था। ट्रक कब आएगा? आता ही होगा, रोज तो गाड़ी आने से पहले ही खड़ा रहता है। कुली भी शायद जल्दी में नहीं था। झोंपड़ी के बाहर एक स्त्री दूसरी स्त्री के बालों में कुछ खोज रही थी और दूसरी स्त्री के आगे एक बच्चा पापड़ सी छातियों से दूध पी रहा था। बच्चा ही जानता था कैसे। कुली खाना बदोश लड़की को देख रहा था और लड़की मेरी नज़र से चूक गई। असल में उसके कपड़े और शक्ल जमीन के भूरे रंग से इतना मिलते थे कि उसे एकदम अलग से देख पाना मुश्किल था। पंद्रह सोलह साल की होगी, फूटता यौवन उस पर उतना ही अजीब लगता था जितना बूढ़े सूखे पेड़ पर छोटी सी हरी टहनी, उतना ही भविष्य रहित। मैंने ध्यान से देखा कि कुली भी जवान था, मगर जिस जवानी को गौर से देखकर पहचाना जा सके वह कैसी होगी तो आप समझ ही सकते हैं। सारे वातावरण में, मकानों में, लैंडस्केप में सूखे कीचड़ की परत चढ़ी थी। यहाँ से लौट जाने की प्रबल इच्छा हुई। क्यों भाई, वह ट्रक कहाँ गया? लगता है चला गया। अरे किसी से पूछ लो। मगर था कौन वहां जिससे पूछा जाए, सिवाय खाना बदोशों के, और उन्हें क्या मालूम। और मैंने सोचा यहाँ कुछ भी मालूम करने की क्या जरूरत है, जग मुझ पर बुरी तरह से असर कर रही थी। अरे भाई, यहाँ कोई रिक्शा विक्शा नहीं है? एक मोटर रिक्शा है, वह स्कूल के काम में लगा होगा। साइकिल रिक्शा तीन चार हैं, ऊपर डिपो के पास है। गाड़ी के वक्त नीचे नहीं आते क्या? कभी आते हैं। और यहाँ आता ही कौन है मिलिट्री के लोगों के सिवा, और उनके लिए ट्रक या जीपें आती हैं, और बाकी लोग, बाकी हम तुम के लिए जरूरत ही क्या है। वह चुप ही हो लड़की को देखने लगा। मेरे पास सर्दियों का एक बड़ा बिस्तर, एक सूटकेस और एक फाइलों से भरा ट्रंक था।
अच्छा मैं ही ऊपर तक छोड़ाता हूँ फिर आपको। नहीं, मैंने सामान को फिर उसे देखकर कहा, तो मुझे सड़क तक छोड़ दो। सड़क पर पहुंचकर मैंने उसे विदा किया और अकेला खड़ा होकर इधर उधर देखने लगा। पास एक दो मकान थे, आंगन में एक दो सूखी क्यारियां थी। लगता था उनमें कोई नहीं रहता सिवाय सूनेपन के, और सूनापन भी नहीं, एक अजीब सी कारणहीनता। अचानक मोटर रिक्शा की भड़बड़ाहट सुनाई दी। मेरी धड़कन तेज हो गई। मोटर रिक्शा मेरे पास ही आकर खड़ा हो गया। दिल्ली के रिक्शों से उल्टा वह चारों तरफ से कैनवस से ढका था। पीछे से पर्दा उठा, दो छोटे बच्चे निकले और फौरन ही पास वाले में जाकर के लुप्त हो गए। पर्दा अभी उठा था और उसमें चार पांच बच्चे और थे और उनके ऊपर झुकी खड़ी बीस बाईस बरस की लड़की। चौंक गया मैं। वह मेरी तरफ ही देख रही थी। काली तरल विस्मय से भरी आंखें, फूलों से लदी गठी झाड़ी के बीच में बांध दिया गया हो, लेकिन कुछ फूलों की बाहें, हाथ, मुंह और आंखें दिखाई दे रही थी। लेकिन यह क्या कर रही है? वह भी मुझे ही शायद देख रही थी, यह सोच रही थी कुछ विस्मय के साथ। फिर रिक्शा चल पड़ा। उसने पर्दा गिराया नहीं, लेकिन डूबते तारे की तरह तेजी से ओझल हो गई। वह कुली मेरे पास फिर आ गया। उसकी आंखों में हैरानी थी। मैं न जाने किसका इंतजार कर रहा था। इस तरह से उम्र भर इसी जगह क्या खड़ा रहूंगा? उसके पास शायद कोई काम नहीं था। खाना बदोश लड़की भी शायद कहीं चली गई, इसलिए अब वह फिर से मेरे गिर्द मंडरा रहा था। मैंने सोचा उससे लड़की के बारे में पूछूं, मगर क्यों, क्या फ़ायदा है? असल में इस जगह की उजाड़ को थोड़ी देर देख लेने के बाद यही लगता है कि किसी भी चीज़ का कोई फ़ायदा ही नहीं है। मैं लोगों को प्रायः भूल जाता हूँ और कभी-कभी जगहों को भी, मगर किसी जगह के असर को नहीं भूलता। असर के संग जगी स्मृतियाँ, रंग सब याद रहते हैं, और याद ही नहीं क्योंकि याद तो महज दिमागी बात है। वह असर मन स्थल में चाकू से खुदा पड़ा रहता है, में चाकू से खुदा पड़ा रहता है। इसलिए सोचता हूँ मैं कवि या पेंटर कुछ भी हो सकता था, मगर हूँ तो एक बिजनेस कंपनी में छोटा मोटा सा अफसर। कुली को मुझ पर शायद दया आ गई थी। आधा घंटा गुम रहने के बाद वह कहीं से साइकिल रिक्शा ले आया। मैंने उसे एक रुपया दिया। उसने मुझे सलाम किया और गौर से रुपए देखने लगा, मानो सोच रहा हो इस बीहड़ में वह रुपए का क्या करेगा। रिक्शा में सामान रखकर बैठा तो मेरी टांगें अटैची के ऊपर थी और जूते हवा में लहरा रहे थे। मुझे यह काफ़ी हास्यास्पद लगा। मैं चढ़ाई का बहाना करके उतर पड़ा। चढ़ाई भी थी मगर मरी सी। यह भी ख्याल था कि एक आदमी मुझे खींच रहा है। मन में इसको कभी स्वीकार नहीं कर पाया हूँ, मगर इसकी ओर से तो मैं पहले भी कई बार आंखें मूंद चुका हूँ, मन में यह समझकर कि फ़िलहाल तो तरीका यही है। सड़क यूं असफॉल्ट की थी, मगर टूटी हुई भुरभुरी गड्ढों से बुरी तरह छिली हुई। थोड़ी दूर चलने के बाद सड़क एकदम ही अच्छी आ गई, जैसे जख्मी बाह के ऊपर कपड़ा हटाने से चिकनी दाग रहित सुडोल बाहें दिखाई दे जाएं। पूछने पर मालूम हुआ यहाँ से मिलिट्री की सड़क शुरू होती है। पहली नगर पालिका की थी।
मैंने सोचा खूबसूरत पहाड़, वादियाँ और विचित्र देशों का वर्णन करते हैं हम लोग। एक मैं हूँ जो दुनिया में सबसे मामूली और गैर दिलचस्प सड़क और नगर की बात कर रहा हूँ, पर इस पर मुझे बड़ी हंसी आई। मेरी हंसी शायद इतनी मुक्त थी कि बात को पूरी तरह ना भी समझूं, रिक्शा वाला हंसने लगा। मैंने अपने आप को रोका। हंसी हंसी उस लड़की की तरह अप्रत्याशित और इस जगह इतनी असंगत थी कि मैं हल्का सा डर ही लग गया। इस उजाड़ जगह का पिसे फैले कोयले का सा असर और भी गहरा हो गया। दफ्तर में कोई था नहीं। मैं बागीचे में टहलने लगा। दो गोल क्यारियां जिनमें गुलाब के फूल थे, बुझे से अनाकर्षक। मैंने छोटा सा फूल तोड़ा और कोट के कॉलर पर लगा लिया, मगर लगाते समय यह एहसास हुआ कि आइंदा जब भी फूल लगाऊंगा तो इस जगह की याद आएगी। शायद प्रतीक इसी तरह बनते हैं। अभी सोच ही रहा था कि चपरासी ने मुझे सलाम किया। साहब कहाँ हैं? खाना खाने गए हैं, तीन बजे लौटेंगे। उनको बुला लाओ। मैंने अपना कार्ड उसे दिया। दूसरी चीज़ों के अलावा कार्ड का असर चपरासियों पर जरा जल्दी पड़ता है। साहब दक्षिण के थे, उन आदमियों में से जिनके हाथों के ऊपर हल्की सफ़ेद खुश्की जमी रहती है, नाखून बदरंग होते हैं और हथेलियों को देखने का तो जी ही नहीं करता। वे गंजे भी थे, सफाचट गंजे नहीं, जहाँ गंज था वहाँ मैल का आभास और बीच में इक्का दुक्का बाल। काफ़ी देर तक बहस करने पर भी फैसला नहीं हो सका कि जहां हमने काम किया था उसको देखना जरूरी था। कुछ ऐसे छोटे-छोटे काम थे जो उनके अनुसार नहीं किए गए थे। पड़ताल कल ही हो सकती थी, मुझे ठहरना पड़ रहा था। मैं कांप सा उठा। बहस के बाद हम दोनों सड़ी सी चाय पी रहे थे। यह जगह, मैंने कहना शुरू किया, इट इज़ हॉरिबल. हालांकि मैं कुछ इसी तरह के जवाब की उम्मीद कर रहा था, मगर सुनकर थोड़ा विस्मय हुआ। ये साहब तो इसी जगह के अंग हैं, इन्हें भी कैसे रह लेते हैं? कैसे रह लेते हैं? उन्होंने मेरे प्रश्न को दोहराया। अरे भाई, सामने एक क्लब है, शाम को वहां चले जाते हैं, ताश खेलते हैं, कॉफी पीते हैं, और क्या। क्लब कहकर जिस तरफ उन्होंने इशारा किया था, मैंने मुड़कर उधर देखा। एक दूसरे के सहारे दो बदरंग कमरे, बाहर चार पांच बेंचें पड़ी थी। मुझे प्राइमरी स्कूल की याद आ गई, उसकी नहीं जहां मैं पढ़ा था। जब छुट्टी हो जाती है तो स्कूलों की बेंचों और दीवारों पर उजाड़ बरसती है। मैंने कल्पना की कि उन बेंचों पर चार पांच आदमी कॉफ़ी पीते हुए ताश खेल रहे थे। जिंदगी ना जाने कहाँ रहती है यहाँ पर। परिवार में कोई मर जाएगा तो बरसों तक भी उसकी बात होने पर अनायास चुप हो जाते हैं। उनके चेहरे फीके पड़ जाते हैं और वे कुछ सोचने से लगते हैं। इंस्पेक्शन बंगलों की क्यारियां और फूल कुछ उन्हीं लोगों के समान लग रहे थे।
फूलों को मैं आज तक विस्मय से देखता आया हूँ और मेरा ख्याल था कि ये उन थोड़ी सी चीज़ों में से हैं जिन्हें इसी तरह देखता रहूँगा एक नर्म दयामयी कोमलता से। मगर सामने फूलों को देखकर लगा वे किसी खराब सौदे से इन्हें लाया हूँ और अब पछता रहा हूँ। मैं बंगले के पीछे चला गया। शायद खान सामा के बच्चे या बीवी रुचिकर हों, मगर वह चौकीदार के साथ रहता था। बीवी बच्चे गांव में रहते थे, जिन्हें मिलने में साल में एक या दो बार जाते थे। मैंने सोचा हजारों लाखों लोग नौकरी के लिए तमाम जीवन घर गृहस्थी से दूर गुजार देते हैं। बात रोज की जानी हुई थी, मगर इस वक्त नए तरीके से कड़वी लगी। रात को मैं इडियट पढ़ता रहा। मुझे प्रिंस मिश्किन की से गहरी सहानुभूति हुई, जैसे मुझे कभी कभी खुद अपने से हो जाती है। दोस्तों वोस्तों के प्रति इज्जत और अपार सराहना से मन भर गया, मगर मुझे उन पर तरस भी आया। वे जो चाहते थे मनुष्य शायद वह कभी ना हो सकेगा, उसका स्वभाव यह नहीं है। मच्छरों की भनभनाहट और सीली गंध में मैं सोने की कोशिश करता रहा। सुबह उठ के मुझे दफ्तर के तार भी देना होगा। सुबह तैयार होकर मैंने अपना सामान बंधवा लिया, या तो आज यहाँ से चला जाऊंगा। मगर मैंने सोचा यह जगह क्या सिर्फ यहाँ ही है, वह घर में भी तो है, लेकिन वहाँ तो और बहुत कुछ है। मुझे वे दोपहरें याद आ गई जब मुचड़े मैले से कपड़े पहने धूप में बैठकर घर वालों के साथ गप्पे लगाया करता था। मामूली मजाकनुमा गप्पे। मिलिट्री के ट्रक, ट्रक में बैठकर हम चल पड़े। डिपो कई मीलों में फैला हुआ था। छोटी मोटी बैरकें एक दूसरे से दूर दूर तक छिपी थी। काम खत्म होने के बाद जिस रास्ते से लौट रहे थे उसके दोनों ओर हजारों बम पड़े थे। बाहर पानी धूप में पड़े सब अपना असली चमकीला रूप खो चुके थे। बहुत तो को तो जंग भी लग चुका था। इनको बाहर क्यों रखते हैं? मैंने पूछा। मैंने पहले कभी बम नहीं देखे थे। इस बात पर मुझे बहुत हैरानी हुई। हजारों लाखों बम यहाँ पड़े थे और आजकल बम तो वैसे भी बहुत महत्वपूर्ण चीज़ है। मैंने इन्हें देखा भी नहीं। मुझे ना जाने क्यों हंसी आ गई। उन्होंने मेरा सवाल शायद नहीं सुना। उबी नज़रों से बम को देखते रहे। मैंने सवाल दोहराया। उन्होंने मेरी तरफ देखा और कहा, इन्हें डिसमेंटल किया गया है। क्यों? अगर ये खास अरसे तक इस्तेमाल ना हो तो इन्हें डिसमेंटल करना पड़ता है। तो इतने सारे बम जाया गए? हाँ, मगर इन्हें फिर भरा जाता है और स्टोर किया जाता है और फिर डिसमेंटल किया जाता है, मैंने कहा और हंसने लगा। उन्होंने बेवकूफ़ों की तरह मुझे हंसते देखा, जिसमें मेरी हंसी और भी बढ़ गई। और उनके चेहरे को देखकर मैंने अपने को किसी तरह रोका और कहा, आप नहीं सोचते कि यह कितना हास्यास्पद है? पहले बम बनाओ, फिर तोड़ो, फिर बनाओ, फिर तोड़ो। बच्चों का खेल नहीं लगता आपको? उन्होंने बात सुनी और हंसी को मुश्किल से रोकते हुए मेरे को देखे और एकाएक वे भी हंसने लगे। मैंने देखा दो या तीन आदमियों के बीच अगर हंसी शुरू हो जाए तो मामूली सी मामूली बात पर भी हंसी आती रहती है। अक्सर एक दूसरे को देखकर हंसी बढ़ ही जाती है। हंस चुकने के बाद अपनी हंसी रिक्शा में देखी, लड़की की तरह बाहर की चीज लगी मुझे भी।
बावजूद इस बात को मैं मिलिट्री के ट्रक में बैठकर आया था, गाड़ी नहीं मिली। अब शाम को मिलेगी। मैं प्लेटफॉर्म पर टहलने लगा। सिवाय धैर्य रखने के तो कोई चारा था नहीं। दूर खाना बदोशों की झोपड़ियाँ दिखाई दे रही थी। कल की तरह आज भी एक स्त्री दूसरी स्त्री के बालों में कुछ टटोल रही थी। थोड़ी मुश्किल से मिट्टी रंगी लड़की भी दिखाई पड़ गई। कुछ भी नहीं बदला और बदलेगा भी नहीं। मकान वैसे ही खड़े थे जैसे कल, और चारों तरफ पिसे कोयले सा खड़ा वायुमंडल। अगर आप चुपके लगभग चोरी से देखें तो समय शायद होता ही नहीं है। समय का भ्रम इस जगह पर सबसे कमजोर था। शहरों में भी यह भ्रम असलियत तक पहुंचा हुआ था। मैंने स्टेशन मास्टर से कहकर वेटिंग रूम खुलवाया। दरवाज़ा खुलते ही लगा बरसों के बाद इसे खोला गया है। भीतर जाले थे, सीली बदबू और बासी ठंड। स्टेशन मास्टर अपनी निगरानी में सफाई कराने लगा। जमादार आया और स्टेशन मास्टर इस कब्र से वेटिंग रूम की तरफ देखकर मुझे अपने देश की गरीबी और पिछड़ेपन पर रोना सा आ गया। शायद इसलिए कि मुझे ऐसे देश में रहना पड़ रहा है। मैं मुस्कुराया। अगर आदमी गहराई में स्वार्थरत ना हो तो शायद कोई बड़ा रदोबदल तो वो करेगा ही नहीं और ना हो सकता है। सफाई होने के बाद भी वेटिंग रूम में बैठना असंभव सा लगा। मैं फिर टहलने लगा, सिर झुकाकर। मैंने निर्णय कर लिया था कि इर्द गिर्द बहुत कम देखूंगा। पुरानी बातों को सोचने लगा, शायद इसमें कुछ तब्दीली हो जाए, पर क्या हो सकता है, क्या किया जा सकता है। गाड़ी साढ़े पाँच बजे आती थी। सवा पाँच तक दुबली सी भीड़ प्लेटफॉर्म पर जमा हो गई। दूर तक टहल करके लौटा तो देखा मेरे सामान के पास वही साहब खड़े हैं, किसी स्त्री से बातें कर रहे हैं। मैंने हेलो किया और पास ही खड़ा होकर सिगरेट पीने लगा। स्त्री पैंतालीस के करीब थी। वह उन स्त्रियों में से थी जो शुरू में खूब यौवन भरी और तरल लावण्य से युक्त होती है, मगर उस उम्र के बाद उनके सौंदर्य में किन्हीं कारणों से कंगाली आ जाती है। ढांचा लेकिन बना रहता है। उनको देख पीड़ा सी होती है। मैंने अक्सर महसूस किया कि सुंदर आदमी या स्त्री को देखकर अपेक्षाकृत अधिक सहानुभूति होती है। होती है ये नहीं, आप लोग बताइए। उसके कपड़े मामूली थे, मगर वह बहुत अच्छी अंग्रेजी बोल रही थी। उसकी आंखें काली थी और कम चमक वाली। अरे मैं तो हार गई, मैं समझती ही नहीं, स्त्री कह रही थी। कहती है ये जगह पसंद नहीं, आप ही समझाइए। साहब चुप रहे। कहती है कि उम्र भर नौकरी करनी है तो किसी अच्छी जगह क्यों ना करूं नौकरी, आप तो जानते हैं अब मैं क्या करूं। मैं समझता हूँ, साहब ने कहा, लेकिन स्त्री के चेहरे पर प्रसन्नता नहीं आई। अपनी लड़की को वह शायद ज़्यादा जानती थी। मुझे तो बहुत फिक्र है, पिछले दिनों से जब से यहाँ आई है रो रही है। यह कहकर स्त्री रुआंसी हो गई। वे शायद उसी लड़की की बात कर रहे थे जो मुझे मोटर रिक्शा में दिखाई दी थी। वह शायद इस स्त्री की लड़की है, क्योंकि उससे सूरत भी काफ़ी मिलती है। मैं यह सोच ही रहा था कि वह लड़की सामने से आती दिखाई दी। दोनों उसे एकटक देख रहे थे। उस लड़की का चेहरा उदास था। आकर वह माँ के पास खड़ी हो गई। माँ ने बिना बोले उसकी तरफ देखा। तीनों के बीच मौन पसरा हुआ था। लड़की के चेहरे पर उदासी के अलावा कठोर दृढ़ता थी, जिसके उसके चेहरे की कोमलता में ओस सा आ गया।
कुछ देर तक वे लोग इसी तरह खड़े रहे, फिर माँ ने धीरे से मानो छिपाकर लड़की का हाथ पकड़ लिया। दोनों की आंखों में आंसू आ गए। उन्होंने स्थिति को स्वीकार कर लिया। किस स्थिति को, यह एकदम ही समझ में नहीं आया। लड़की के चेहरे पर मुस्कुराहट देखकर लगा कि वह यहाँ नौकरी नहीं करेगी। मेरे मन में तसल्ली हुई इस बात पर कि अब मैं उस खूबसूरत लड़की का खिला चेहरा देख सकूंगा शायद, और इस पर भी कि अब वह मेरी तरफ देख सके नॉर्मल जवान लड़की की तरह दिलचस्पी के संग। गाड़ी दो घंटे लेट आई। डिब्बों के दरवाजे बंद कर लोग सो रहे थे। बड़ी मुश्किल से एक दरवाजा खुलवाया। अंदर एक अधेड़ आदमी सो रहा था। उनके चेहरे पर खीस थी। दरवाजा खोलकर वे अपनी सीट पर जाकर फिर से सो गए। मैं और वह स्त्री डिब्बे में चढ़ गए। लड़की को शायद दो दिनों बाद लौटना था। गाड़ी चली तो दरवाजे पर खड़ी होकर वह माँ को वेव करने लगी। पिछले पीछे से खड़ा लड़की को मैं आखिरी बार देख रहा था। गाड़ी जरा तेज होने लगी तो मेरा हाथ अनायास उठा और मैंने उसे भी हिलाया। लड़की ने देख लिया। वह दौड़ते क्षण के लिए रुक सी गई। उसका मुंह एकदम लगभग हंसी से खुल गया और उसने थोड़ा सा हाथ अपना हिलाया और उसकी माँ ने मेरी तरफ देखा। मैंने आंखें फेर ली। आज भी जब मैं उस सफ़र के बारे में सोचता हूँ तो अपने मन में यह ज़रूर पक्का कर लेता हूँ कि शायद वह लड़की दो दिनों बाद वहाँ से चली गई होगी। तो यह कहानी थी महेंद्र भल्ला जी द्वारा रचित बदरंग।